सो हे गाइस, आज हम देखने वाले हैं class 8 के Bharat ki khoj के Chapter 1 को, जो कि है Ahmednagar Ka kila. देखो, ये जो Bharat ki khoj की पूरी बुक है यह जवाहरलाल नेहरू जी ने लिखी थी और जब वो जेल में थे तो उस वक्त में। तो यहाँ पर जो पहला चैप्टर है वो है Ahmednagar Ka kila. इसमें जो है नेहरू जी 13 अप्रैल 1944 को लिखते हैं कि यह उनकी नौवीं जेल यात्रा थी। मीन्स ये नौवीं बार जो है जेल में आए थे। और ये नौवीं जेल यात्रा किसमें थी? तो अहमदनगर किले में। ये उस समय एक जेल की तरह आप बोल सकते हो था। इनको वहाँ पर जो है 20 महीने से ऊपर हो गए थे रहते रहते। और ये फिर बताते हैं कि जब पहले दिन जो है ये आए थे अहमदनगर किले में तो उस दिन जो है दूज का चांद निकला हुआ था और शुक्ल पक्ष चल रहा था, यानी शुक्ल पक्ष का शुरुआत उस समय हुआ था। शुक्ल पक्ष हम लोग कहते हैं महीने के 1 से लेकर 15 तारीख को। ये जो आप बोल सकते हो कि ये जो दिन के हो गए ये हमें ये कहते हैं कि शुक्ल पक्ष चल रहा है। फिर इसी तरह 15 से 30 तारीख को हम लोग बोलते हैं कृष्ण पक्ष। तो ये एडिशनल मैंने आपको बता दिया। ये कहते हैं कि इनका दोस्त है चांद, क्योंकि एक तो पहला ये चांद को देख करके पता लगाते थे कि कितने दिन बीत गए या फिर एक महीने बीते कि नहीं बीते। देखो चांद में होता क्या है ना कि चांद का आप लोग समझते हो अमावस्या, जिसको हम लोग बोलते हैं न्यू मून, ठीक है। फिर अमावस्या से लेकर जो दूसरा अमावस्या हो गया, इस बीच में जो है लगभग एक महीने का वक्त जाता है। मतलब चांद जो है एक महीने के वक्त में जो है अमावस्या से फिर अमावस्या में आता है। इस बीच आप देखते हो कि चांद का अगर आप देखोगे तो आपको एक दिन जो है बिल्कुल दिखाई नहीं देगा, दूसरे दिन थोड़ा थोड़ा दिखाई पड़ेगा, फिर एक दिन आएगा इसी का बीच का दिन जो कि होगा पूर्णिमा, उस दिन चांद जो है पूरा दिखाई पड़ता है। फिर पूर्णिमा होने के बाद फिर चांद फिर कम दिखाई पड़ता है, फिर और कम, फिर और कम, फिर और कम। तो ये जो पूर्णिमा होता है ये लगभग ये महीने के बीच में यानी 15 तारीख के बीच में होता है। मतलब मैं एग्जैक्ट नहीं कह रहा बट ऐसा ही है। तो ये जो है इसी तरह चांद को देखते थे कि जैसे चांद जो है अपना पूरा एक साइकिल मीन्स अमावस्या से पूरा दूसरा अमावस्या तक पहुंचता है तो वो देखते हैं कि हाँ एक महीना बीत गया। एक तो ये हो गया, और दूसरा ये कि चांद जो है इनको याद दिलाता था कि अंधेरे के बाद उजाला होता है। तो चांद को इसलिए अपना दोस्त ये मानते थे। तो अगर क्वेश्चन में आता है कि चांद से वो क्या प्रेरणा लेते थे या उसको अपना दोस्त क्यों मानते थे, तो ये आप एक रीज़न लिख सकते हो। यहाँ पे मैं आपको दो रीज़न ऐसे बता दिया। अब यहाँ पर जो आप देख रहे हो फोटो, इसमें बताया हुआ है कि 1953 में, मतलब जब वो जेल से छूट गए थे तो उस बीच वो वापस आए थे अहमदनगर किला को देखने के लिए। तो ये उसी वक्त का फ़ोटो दिया गया है। इसके साथ एक और चीज़ जो एग्ज़ाम में आता है, मेरे जब मैं class 8 में था तो एग्ज़ाम में आया था कि उन्हें किस रूम नंबर में रखा गया था, तो उनको रूम नंबर 8 में रखा गया था। 1942 से 1945 के बीच में वो वहाँ पर रहे थे। तो ये चीज़ें याद कर लेना, ये दोनों चीज़ों को। अब यह टॉपिक अतीत के बारे में कहते हैं कि दूसरे जेलों की तरह यह अहमदनगर किले में भी जो है बागवानी का काम किया कर रहे थे। मतलब कि जिन भी जेल में रहते थे वहाँ पर ये बागवानी का काम किया करते थे। धूप में जो है फूलों की देखभाल करना, उनको जो है एक लाइन में लगाना, उनको सही से रखना। ये कहते हैं कि मिट्टी वहाँ की बहुत ही ख़राब थी, पथरीली थी, पुराने मलबे और अवशेष से भरी हुई थी। ये बोलते हैं कि इतिहास को अगर लेकर देखा जाए तो ये जगह उतना खास नहीं है, लेकिन हाँ यहाँ पर भी कई युद्ध हुए हैं। उनमें से ये जो है एक घटना का जिक्र करते हैं, इसको याद कर लेना। ये है चांद बीबी के बारे में, जो कि एक सुंदर महिला थी और बहुत ही साहसी थी। ये बताते हैं कि चांद बीबी अकबर की शाही सेना से जो है अकेले लड़ पड़ी थी।
आप समझ सकते हो कि अकबर का सेना बहुत ही बड़ा था, अगर आपने हिस्ट्री पढ़ा होगा तो। तो ये उसकी सेना से पूरा लड़ गई थी और फिर बाद में जो है इन्हीं के मतलब लोगों के द्वारा इनकी मृत्यु हो गई थी। मतलब बोल सकते हो कि इन्हीं के सैनिक में से या फिर इन्हीं के साथ जो रहने वाले कोई लोग थे उन्हीं में से किसी ने इनको मार दिया था। तो ये एक कहानी बताते हैं चांद बीबी के बारे में। फिर कहते हैं कि जब खुदाई होता है, जैसे कि आप जानते हो जेल में जो है बहुत सारे काम जो है करने के लिए दिए जाते हैं, जिससे कि उनको उसके द्वारा पैसे भी मिलते हैं। तो यही हुआ कि कहीं पर खुदाई होता है, कहीं पर आपने मूवीज़ में भी देखा होता है कि जहाँ पर कि पत्थर भी तोड़ने को दिए जाते हैं किसी किसी जगह पर। तो यहाँ पर ये बोलते हैं कि खुदाई जब इनसे कराई जाती है इन लोगों से, तो उस समय इनको जो है बहुत सारे जो है प्राचीन दीवार के हिस्से, गुंबद, गुंबद का अर्थ हुआ कि जैसे कोई भी आ, घर टाइप का हो गया, ठीक है, जैसे महल हो गया, उसके ऊपर ऐसे गोलाकार का बना हुआ रहता है ना, उसको बोलते हैं हम लोग गुंबद। तो उसका मलबा जो गया नीचे पड़ा हुआ, ठीक है, सब चीज़ वहाँ पे मिल, मिल रहे थे। ये और भी मतलब नीचे तक खुदाई करते, लेकिन फिर इन लोग को अनुमति नहीं मिली, मतलब उस समय परमिशन नहीं दिया गया, क्योंकि इन लोग के पास उतना ज़्यादा जो है आ, साधन नहीं थे ताकि ये लोग अपने काम को जारी रखें। तो ये काम को फिर रोक दिया गया खुदाई के। तो ये कहते हैं कि फिर ये कुदाल को छोड़ करके कलम उठा लेते हैं। अब जब भी कोई आदमी लिखेगा तो वो क्या लिखेगा, या तो अपने वो प्रेजेंट के बारे में लिखेगा जो उसके साथ हो रहा है, या वो पास्ट के बारे में लिखेगा जो कि उसके साथ हो चुका है, या फिर किसी पास्ट में किसी घटना के बारे में, या तो वो फ्यूचर के बारे में लिखेगा। तो ये कहते हैं कि प्रेजेंट के बारे में ये लिख सकते नहीं है, क्योंकि प्रेजेंट में जो कुछ भी हो रहा है वो जेल में है उस समय। तो बोलते हैं कि जब ये थोड़ा सा जब फ्यूचर में चले जाएंगे, लाइक वो जेल से बाहर निकल गए, उसके बाद जब कुछ और ये काम करते हैं, तब ये जो है इसके बारे में लिख सकते हैं कि हाँ जब ये जेल में थे तो इनके साथ क्या क्या हुआ, क्या क्या नहीं हुआ। तो ये बोलते हैं कि प्रेजेंट के बारे में लिखेंगे नहीं जब तक इनको अनुभव ना मिल जाए। फ्यूचर को बोलते हैं कि यार ये कोई पैगंबर तो है नहीं, यानी भगवान तो है नहीं, या फिर बोल सकते हो जो कि प्रिडिक्टर टाइप के होते हैं, जो कि फ्यूचर देख लेते हैं, भविष्यवाणी करते हैं, वो तो ये है नहीं कि ये फ्यूचर के बारे में लिख दें कि क्या क्या होगा। तो बचा पास्ट, तो ये बोलते हैं कि ये पास्ट के बारे में लिखेंगे। अब देखो ये कोई हिस्टोरियन तो थे नहीं कि पास्ट के बारे में जब डिटेल डिटेल में लिखते हैं कि हाँ पास्ट में ये हुआ था, ये नहीं हुआ था। इसे बोलते हैं कि पास्ट में जो भी कुछ हुआ है उसके ऊपर ही अपने विचार को लिखेंगे। और फिर क्रियाकलापों को, क्रियाकलापों को कह सकते हो कि जो जो घटनाएं हुई हैं जिनके बारे में ये जानते हैं उसको एक सीक्वेंस में लिखेंगे। जैसे कि अगर ये किसी सभ्यता के बारे में लिख रहे हैं तो उसके बारे में जो भी जानते हैं उसको वो एक सीक्वेंस में लिखेंगे कि हाँ पहले ऐसे था, फिर ऐसे से हुआ, फिर बाद में ऐसे सभ्यता आगे बढ़ी, इस टाइप से वो लिखेंगे। मतलब कि जो भी इनके पास नॉलेज था उसको बोलते हैं लिखने का। तो उतना ज़्यादा डिटेल में नहीं, लेकिन हाँ जितना इनको पता था ये बोलते हैं उतना ये लिखेंगे, उतना संभव हो सकता है। फिर ये बताते हैं गेटे के बारे में। गेटे एक जर्मन राइटर थे, लेखक थे, जो कि कहते थे कि अगर आप इतिहास का लेखन करते हैं तो आपको इतिहास का जो दबाव है उससे कुछ राहत मिलेगा। ऐसा कहते नहीं है कि अगर आपके मन में कोई परेशानी है तो आप किसी ऐसे व्यक्ति से कहिए जो कि आपकी बात को सुन सके, ताकि आपका मन हल्का हो जाए। तो कुछ इसी प्रकार का आप कह सकते हो कि इन गेटे ने कहा कि अगर आप लिखते हो तो आपका मन हल्का होगा, क्योंकि उस समय जो है ब्रिटिशर्स का रूल था, वो जेल में थे, बहुत हार्श कंडीशन होगा, फिर क्या क्या घट रहा था उसको देख करके भी उनको, उनके ऊपर एक अलग ही दबाव आता होगा। इसलिए ये फिर लिखने लगे पास्ट के बारे में, ताकि ये सब बता सके कि पहले क्या था क्या नहीं था, इससे इनको भी थोड़ी राहत मिले। अब आता है टॉपिक अतीत का दबाव। ये बहुत ही कंफ्यूजिंग लगता है, लेकिन मैं आपको ईजी में समझाता हूँ। ये बोलते हैं अतीत में जो भी कुछ हुआ उसका एक दबाव बनता है, मतलब चाहे वो बुरा हो या फिर भला हो, वो चीज़ हमें परेशान करती है। कभी कभार तो इतना बुरा बुरा चीज़ अतीत में हुआ है जिसके बारे में अगर आप जानते हो समझते हो तो आपको लगेगा कि यार कितना ही ख़राब हुआ था, मीन्स दम घोटू होती है। और ये खासकर किसके लिए होता है, तो जिनकी सभ्यताएं बहुत पुरानी होती है, जैसे कि भारत और चीन। इसमें हमें क्या होता है कि हम पास्ट को अपने देखते हैं कि यार हमारे पास्ट में उस समय में ये हुआ था, अशोक के वक्त में ये चीज़ हुआ था, तो इन सब चीज़ों को हम समझते आते हैं। तो हमें बहुत सारी चीज़ देखने को मिलती है कि कब जो है जो है भारत में क्या बुरा हुआ था या क्या अच्छा हुआ था। इसी पे जब ये बोलते हैं कि ये सब चीज़ जानने के बाद कि भारत में पास्ट में क्या-क्या हुआ था, उससे इनके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि आखिर मेरी विरासत क्या है, मैं किन बातों का उत्तराधिकारी हूँ। उत्तराधिकारी का अर्थ हुआ कि जो आपको विरासत में मिलता है या फिर जो चीज़ आपके पेरेंट्स के द्वारा जो हो गया, फैमिली के द्वारा दिया जाता है। जैसे कि राजा में ले लो, राजा देखता है कि उसका बेटा बड़ा हो गया तो पूरा राजपाट सब दे देता है, मतलब अपना पूरा जिम्मेदारी फिर दे देता है अपने बेटे को। तो यही हो गया कि आखिर इनका क्या उत्तराधिकारी है और इनको विरासत मतलब इनको पास से क्या चीज़ मिला है। इसी पे ये बहुत सारे बातों को कहते हैं, जैसे कि पास्ट में बहुत सारी लड़ाइयाँ हुई जिसमें बहुत सारे जीता गया तो उससे खुशी, जो भी हार हुई है उससे दुखद यंत्रणा, मतलब कि उससे दुखद एक आभास इनको मिला है। फिर जो भी साहस वाले काम किए गए हैं, जो भी लोगों के द्वारा निर्णय लिए गए हैं, ये सभी चीज़ के बोलते हैं वारिस है, इसके उत्तराधिकारी है, मतलब यही सब चीज़ इनको विरासत में मिला है पास से। एंड then कहते हैं कि भारतवासी जो है वो एक दूसरे से अलग नहीं है। क्यों? क्योंकि सभी जो है रक्त, मांस और अस्थि, अस्थि मतलब मरने के बाद जो सभी मिट्टी में मिल जाते नहीं हो गया कि उनका किसी किसी को जला दिया था, किसी को मतलब जिसको दफना दिया था, तो यही वह मरने के बाद क्या कहते हैं कि सभी एक, एक समान ही है, सब में रक्त है, सब में मांस है। ये एग्जाम्पल दे देते हैं। बोलते हैं ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है, हो सकता है कि थोड़ा बहुत ही अंतर हो, जैसे किसी की सभ्यता सभ्यताएं हो उसमें से लेकर के, लेकिन ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है। फिर बोलते हैं इसी विशेषता से हमारा वर्तमान रूप बना है और हमारे भावी रूप बनेगा। मतलब जो भी पास्ट में हुआ है उससे अभी हमारे वक्त में जो कुछ हो रहा है ये सब किस पे रिलेटेड है, पास्ट में। पास्ट में जो जो चीज़ हुआ उससे होते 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 अभी हम इस स्टेट में जी रहे हैं, अभी जो भी हमारे साथ हो रहा है। तो ये बोलते हैं कि इसी में जो है आ, इनके ऊपर और भी क्वेश्चंस आते हैं कि जो भी ये चीज़ पास्ट के बारे में लिखना चाह रहे हैं कि हमारा ऐसा सभ्यता था या फिर जो भी चीज़ें पास्ट के बारे में लिखेंगे, तो क्या उस चीज़ को वो सही से लिख पाएंगे, क्योंकि वो तो बहुत ही कठिन और जटिल है। क्योंकि आप खुद जानते हो पास्ट में बहुत सारी चीज़ ऐसी हुई जिसके बारे में अभी तक कुछ हम जानते नहीं हैं, बहुत सारी चीज़ के बारे में पता भी है। तो यही बोलते हैं कि ये तो कुछ बहुत डिटेल में तो जानते नहीं है, तो क्या ये उसके बारे में लिख पाएंगे क्योंकि ये टॉपिक बहुत ही कठिन है, बहुत ही हार्ड है। फिर ये कहते हैं कि ये भले ही पूरा डिटेल में ना लिख पाए, लेकिन हाँ ये इसके सतह तौर पर इसका स्पर्श जरूर कर लें, मतलब एक लेवल तक जो है ये ज़रूर उसके बारे में लिख देंगे, मतलब जो भी पास्ट में हुआ है पूरा डीप में नहीं जा पाएंगे, लेकिन हाँ उसका सरफेस जरूर छू सकते हैं, उसके ऊपर ही तौर पर जो है ये जरूर लिख देंगे। तो ये था इसमें पूरा इनके बारे में बताया गया। तो बस आप देख सकते हो इसी में जो है इनके बारे में थोड़ा बहुत बताया गया है। इसके आगे के जो भी चैप्टर इसके अंदर ये अलग अलग सभ्यताओं के बारे में, अलग चीज़ों के बारे में जो है जिक्र करते हैं। तो ये था इस पूरे चैप्टर में। आशा आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दें, और भी शॉर्ट और अच्छे जो वीडियोज़ हैं उसके लिए आप जो है चैनल सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट चैप्टर के वीडियो में।